Hello friends, welcome back my YouTube channel MS Maths, जहां मैं अपलोड करता हूं BSc mathematics and physics से related video lecture. So in this video I will explain the basic solution. So अगर आपने हमारा इसका प्रीवियस वीडियो नहीं देखा है तो प्लीज आप उसे जरूर देखें ताकि आपको ये टॉपिक अच्छे से समझ में आएगा, जिसमें मैंने बेसिक जो सॉल्यूशन होता है किसी भी इक्वेशन का उसको सॉल्व कैसे करते हैं उसके बारे में इंट्रोडक्शन उस वीडियो में दिया था और एक क्वेश्चन भी हमने उसमें सॉल्व किया था। So now in this video I will explain the types of basic solution, that is the the that is the degenerate state और नॉन डीजनरेट स्टेट। उसके बारे में हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे कि ये डीजनरेट स्टेट और नॉन डीजनरेट स्टेट क्या होता है। सो, ये इसके एक्चुअली टाइप्स होते हैं, हम उसी के बारे में डिस्कस यहाँ पे करेंगे। तो सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूंगा कि नॉन डीजनरेट स्टेट क्या होता है। देखो, नॉन डीजनरेट स्टेट जो होता है, अब जब भी कोई बेसिक सॉल्यूशन हम फाइंड करते हैं तो उसमें हमारे पास में जितने वेरिएबल्स होते हैं उनका एक लाइक कोऑर्डिनेट कह सकते हैं, यानी कि पॉइंट फॉर्म में हमारे पास में सॉल्यूशन होता है। तो उनमें जो वेरिएबल्स की वैल्यू होती है उसके बेसिस पे इनको टू टाइप्स में डिवाइड किया गया है। One is the non degenerate basic solution and the second is the degenerate basic solution. Okay, so बात करते हैं यहाँ पे कि नॉन डीजनरेट बेसिक सॉल्यूशन क्या होता है। तो all the variables are non zero. अब नॉन डीजनरेट की बात जब हो रही है तो सारे जितने भी वेरिएबल्स है उसके नॉन जीरो होने चाहिए। तो नॉन जीरो होने का क्या मतलब हो गया कि उसमें कोई भी वैल्यू जीरो नहीं होना चाहिए, या फिर अगर एक जीरो हो रहा तो एक से ज्यादा वैल्यू जीरो नहीं होना चाहिए। उस टाइप के बेसिक सॉल्यूशन को कहते हैं non degenerate basic solution. Then हम बात करते हैं यहाँ पे डीजनरेट बेसिक सॉल्यूशन के बारे में। So if more than one variable is zero, अगर कोई आपके पास में ऐसा वेरिएबल है जिसमें मोर देन वन वेरिएबल वहां पे जीरो हो रहा है, तो यार उस केस में हम उसको क्या कहेंगे, नॉन लाइक उसको डीजनरेट स्टेट कहेंगे। ओके, सो यहाँ पे हम एक क्वेश्चन से इसको करने की कोशिश करते हैं कि find the basic solution and for the equations and prove that they are that they are non degenerate. ऐसा भी प्रूव करना है कि वे नॉन डीजनरेट है, यानी कि उनमें सिर्फ एक वैल्यू जो है वो एक्स की वहां पे वेरिएबल की जीरो होगी, बाकी जितनी भी वैल्यू है वो जीरो नहीं होगी। ऐसा आपको प्रूफ करना है। तो सबसे पहले हम यहाँ पे बात करते हैं कि जब भी हम किसी बेसिक सॉल्यूशन की बात करते हैं तो सबसे पहले हम इसको क्या करते हैं, Matrix फॉर्म में लिखते हैं। तो हम यहाँ पे इसके सॉल्यूशन की बात करते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले जो आपको इक्वेशन गिवन है, इस इक्वेशन को आपको Matrix फॉर्म में, यानी कि आपको क्या करना है, ax is equals to b की फॉर्मेट में हम क्या करेंगे, इसको लिखेंगे। तो सबसे पहले हम इसको ax is equals to b की फॉर्मेट में लिखेंगे। तो कैसे लिखा जाता है आप उसको थोड़ा समझें। यहाँ पे जब भी हम इस टाइप के क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं तो सबसे पहला काम हमारा यही होना चाहिए कि हम इसको सबसे पहले Matrix फॉर्म में कन्वर्ट करेंगे। So how can we convert into the matrix form. अब हम यहाँ पे इसके Matrix फॉर्म को देखेंगे कि जो हमारे पास में एक्स वाई जेड इन सबके वेरिएबल्स हैं उनको हम यहाँ पे लिखेंगे। तो ये x1 like हमारे पास में x1 x2 x3 है, तो हम क्या करेंगे, x1 का वेरिएबल लिखेंगे, सॉरी कोएफिशिएंट लिखेंगे यहाँ पे टू, आ, ये हो जाएगा थ्री एंड ये हो जाएगा फोर। और सेकंड इक्वेशन जो हमारे पास में उसमें क्या हो जाएगा, ये वन हो जाएगा, ये टू हो जाएगा और ये माइनस वन हो जाएगा। सिमिलरली अब हम बात करते हैं यहाँ पे जो हमारे पास में वेरिएबल है उन वेरिएबल के लिए। तो वेरिएबल जो है उसके लिए अगर मैं Matrix की बात करता हूँ तो वेरिएबल की जो Matrix हमारे पास में बनेगी that is the x one, यहाँ पे एक्स वन आ जाएगा। ओके, जब हम लिखेंगे तो यहाँ पे हम लिखेंगे this is x one, this is x one, this is x two and this is x three. तो इस टाइप से हम क्या करेंगे, इसको यहाँ पे सॉल्व करेंगे। तो अब बात करते हैं इसके इक्वल में हम यहाँ पे जो b है उसकी वैल्यू भी हम लिखेंगे कि b जो होता है हमारे पास में यहाँ पे जो ये वैल्यूज होती है, ओके, ये वाली जो वैल्यू है हमारे पास में जो कांस्टेंट होती है, यानी कि यहाँ पे जो राइट हैंड साइड में जो वैल्यूज लिखी होती है उसको हम b कहते हैं। तो आ, ये आ जाएगा हमारे पास में टेन और ये हो जाएगा एट। ओके, सो अब हम क्या करेंगे, इसको जब सॉल्व करेंगे तो हम इसी में से देखेंगे कि कितने वैल्यूज को हमको जीरो करना है। तो सबसे पहले हम यहाँ पे देखेंगे कि इसके बेसिक सॉल्यूशंस कितने होंगे। सो हम फाइंड करेंगे कि the number of the number of basic solutions, तो हम the number of basic solution, इसके बेसिक सॉल्यूशन कितने होंगे। तो बेसिक सॉल्यूशन कैसे फाइंड करते हैं, उसका जो नंबर होता है वो फाइंड करने के लिए आपको सबसे पहले m की वैल्यू फाइंड करनी होती है और फिर n की वैल्यू। अब देखो m जो होता है उसका मतलब होता है कि आपके पास में कितनी इक्वेशंस हैं, ठीक है। तो m का मतलब हो जाएगा नंबर ऑफ इक्वेशन, यानी कि आपके पास में टू है, ये हो जाएगा नंबर ऑफ इक्वेशन। Then हमारे पास में आता है नंबर ऑफ वेरिएबल। अब यहाँ पे वेरिएबल जो है वो तीन है, तो ये क्या हो जाएगा number of variable. Okay, so number of variable and number of equation आपको ध्यान में रखना है कि uh, m की वैल्यू जो है वो यहाँ पे टू है, यानी कि दो इक्वेशन गिवन है, और जो वेरिएबल्स है वो यहाँ पे तीन गिवन है, इसलिए हम इसको ऐसे लिखेंगे। अब यहाँ पे इसका जो फॉर्मूला होता है वो ये कहता है कि n फैक्टोरियल अपॉन, लाइक हम इसको एन सी एम कह सकते हैं ना, ये हमारे पास में क्या हो जाएगा, यहाँ पे आ जाएगा एन के एन सी एम हो जाएगा, और ये जो एन सी एम होता है ये कॉम्बिनेशन का फॉर्मूला है, और ये हो जाएगा टू फैक्टोरियल, एन की वैल्यू है, sorry for that three factorial m की वैल्यू है ना, तो यहाँ आ जाएगा थ्री फैक्टोरियल अपॉन ये हो जाएगा two factorial and three minus two is equals to, then यहाँ पे हो जाएगा three factorial upon two factorial into ये हो जाएगा वन फैक्टोरियल। तो अल्टीमेटली इसकी जो वैल्यू आएगी वो हमारे पास में तीन आएगी। अब इसके तीन बेसिक सॉल्यूशन होंगे, हमको इतना पता चल गया कि इसके बेसिक सॉल्यूशंस का जो नंबर है वो कितना हो जाएगा, तीन हो जाएगा। अब हमारे पास में जो बेसिक सॉल्यूशंस है इन, अब ये बेसिक सॉल्यूशंस है तो अब हम यहाँ पे क्या करेंगे, n माइनस एम करेंगे। तो देखो जब भी हम n माइनस एम करते हैं तो इसका मतलब है कि हमारे पास में आ रहा three minus two, it means one. हमको क्या करना है, एक एक को जीरो करते जाना है, एक एक वेरिएबल को जीरो करेंगे, इस टाइप से हमारे पास में तीन वैल्यू आ गई। फर्स्ट हम क्या करेंगे, यहाँ पे x1 को जीरो पुट करेंगे, देन हम x2 को जीरो पुट करेंगे, देन हम x3 को जीरो पुट करेंगे। तो ये इस टाइप से तीन जीरो पुट करेंगे तो हमारे पास में इसके जो बेसिक सॉल्यूशन है वो आएंगे। तो सबसे पहले हम बात करते हैं for x1 equals to zero. Okay, हम बात करेंगे first of all for x1 is equals to zero.
अब x1 जो है वो ज़ीरो है तो उस केस में हम क्या करेंगे, ये जो x1 वाली लाइन है ना, ये x1 का कॉफिशिएंट है, ये x2 के कॉफिशिएंट्स है, ये x3 के कॉफिशिएंट है। तो जब हम इसको लेंगे तो इसको हम यहाँ पे छोड़ देंगे, बाकी जो है Matrix है उसको हम यहाँ पे लेंगे। तो सेकंड वाली जो Matrix बनेगी हमारे पास में इस केस में, इस केस में हमारे पास में जो Matrix आएगी वो जाएगी three four two minus one और इसके जो वेरिएबल्स होंगे वो क्या हो जाएगा, x1 जो है वो ज़ीरो हो गया तो ये हो जाएगा x2 and x3 is equals to. अब हमारे पास में जो कांस्टेंट है वो तो वही रहेंगे, तो यार ये क्या हो जाएगा, टेन एट हो जाएगा। अब देखो जब भी हम इस टाइप के क्वेश्चंस को सॉल्व करते हैं तो now we have to find the value of the x2 and x3। तो x2 and x3 की वैल्यू फाइंड करेंगे तो ये जो हमारे पास में यहाँ पे ये जो है इसका हम इसको इधर ले आएँगे तो इसका इनवर्स फाइंड कर लेंगे। तो इसको मैं कंसिडर कर रहा हूँ कि ये एक Matrix है और ये भी एक फॉर्मेट ही बन रहा है Matrix का, एक्चुअली ये इसकी सब Matrix हो जाएगी, that is known as the sub matrix. अब ये जो सब Matrix है इस सब Matrix का मुझे क्या फाइंड करना, इनवर्स फाइंड करना। इसको मैंने ए वन लेट कर दिया, इस सब Matrix को ए वन लेट कर दिया। अब मैं उस ए वन का इनवर्स फाइंड करूँगा। देखो टू क्रॉस टू की जब भी Matrix होती है तो उसका इनवर्स फाइंड करने का बड़ा सिंपल सा तरीका है कि सबसे पहले तो आप उसका क्या करें, डिटर्मिनेंट फाइंड करें। तो यार इसका डिटर्मिनेंट की अगर मैं बात करूँगा तो minus three minus eight is equals to minus eleven हो जाएगा। डिटर्मिनेंट फाइंड करता है because A inverse जो होता है उसका फॉर्मूला होता है adjoint of A, okay, that is the adjoint of adjoint of A upon determinant of. इसलिए हम क्या करेंगे, सबसे पहले इसका डिटर्मिनेंट फाइंड करेंगे, अब हम उसका एडजॉइंट फाइंड कर लेंगे। तो यार अब हम क्या करेंगे, इसका एडजॉइंट फाइंड करेंगे। तो now adjoint क्या हो जाएगा, एडजॉइंट में ये जो प्रिंसिपल डायगोनल है इसको हम चेंज करेंगे, प्रिंसिपल डायगोनल को चेंज करेंगे मतलब एलिमेंट को रिप्लेस कर देंगे, तो ये हो जाएगा थ्री और वन। अब यहाँ पे बाकी रिमेनिंग जो है उनका क्या करेंगे, साइन चेंज कर देंगे, तो ये हमारे पास में एडजॉइंट आ जाएगा। तो हमारे पास में ए वन का जो इनवर्स आएगा that is the A one का जो इनवर्स होगा वो क्या हो जाएगा, एडजॉइंट, यानी कि ये तो ये हो जाएगा माइनस वन अपॉन इलेवन, यानी कि इसका डिटर्मिनेंट हो जाएगा। एंड then हमारे पास में ये आ जाएगा minus one minus four minus two and three, ये आ जाएगा हमारे पास में इसका इनवर्स। अब हमने इनवर्स फाइंड कर लिया है तो इस वैल्यू को क्या करेंगे, यहाँ पे पुट करेंगे, तो ये हो जाएगा एक्स टू एक्स थ्री, इस Matrix की जो वैल्यू आएगी हमारे पास में माइनस वन अपॉन इलेवन हो जाएगा, ये हो जाएगा minus one minus two minus four and three हो जाएगा। इसका हम sorry that is not upon, ये हो जाएगा फोर एंड थ्री, और इसका हम यहाँ पे फाइंड करेंगे मतलब टेन और एट से मल्टीप्लाई कर देंगे। सो now अब हम इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आएगा हमारे पास में मल्टीप्लाई करने पे आ, ये हो जाएगा that is okay, ये लाइन नहीं है बीच में, ओके। तो अब क्या करेंगे, इसकी वैल्यू फाइंड करेंगे तो ये हो जाएगा x two x three, okay, ये हो जाएगा x two and x three, matrix में हम इसको फाइंड कर रहे हैं, is equals to हो जाएगा माइनस वन अपॉन इलेवन। अब हम क्या करेंगे, इसका सिंप्लीफिकेशन करेंगे यहाँ पे, तो एक बार मैं इसको अच्छे से लिख देता हूँ, यहाँ पे मल्टीप्लाई करना और कुछ नहीं करना इसमें, तो ये हो जाएगा x two X three is equals to minus one upon eleven and इसका मल्टीप्लाई करेंगे इससे। तो मल्टीप्लाई करने पे अल्टीमेटली हमारे पास में आएगा माइनस टेन एंड ये हो जाएगा thirty two okay and then फिर आएगा हमारे पास में यहाँ पे माइनस ट्वेंटी एंड प्लस ये हो जाएगा ट्वेंटी फोर तो ये हो जाएगा X two X three is equals to minus one upon eleven हो जाएगा। ये आ जाएगा यहाँ पे minus forty two and then ये हो जाएगा minus four is equals to. अब x2 की वैल्यू कंपैरिजन करेंगे ना, इसका कंपेयर कर लेंगे कि भाई इस Matrix को उस Matrix से कंपेयर करने पे जो हमारे पास में x2 है उसकी वैल्यू आ जाएगी forty two upon eleven and जो x3 है उसकी वैल्यू माइनस फोर है तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, that is not minus four that is plus four. Okay तो ये प्लस फोर होगा, हाँ ओके तो ये हो जाएगा माइनस फोर अपॉन इलेवन। तो इस टाइप से हमारे पास में ये वैल्यूज आ जाएगी। नाउ अब हमको क्या करना है कि ये जो वैल्यू है इसमें आ, हम इस ये जो हमने x2 और x3 find किया सेम एज it is, अब ये किसके लिए हमने फाइंड किया था, ये हमने फाइंड किया था यहाँ पे अपॉन इलेवन होगा, आ, ये हमने फाइंड किया था, हमने हमारे x1 zero रखा था तब। अब बात करेंगे जब हमने x2 zero रखना है, ओके अब हम क्या करेंगे यहाँ पे x2 को जीरो रखेंगे। तो now second case की बात कर लेते हैं for x two is equals to zero. अब हम किसके बारे में बात कर रहे हैं, जब हमारा x2 zero है। तो जब x2 zero होगा तो उस केस में क्या होगा उसके बारे में हम थोड़ा डिस्कस करते हैं। तो वही हम काम करेंगे, सबसे पहले Matrix बनाएंगे। अब यहाँ पे क्या करना है आपको x2 का जो कॉफिशिएंट है उसको जीरो पुट करना, मतलब वो लाइन आपको नहीं लेनी है। तो यहाँ पे आ जाएगा two one and four minus one हो जाएगा। तो ये आ जाएगा आपके पास में यहाँ पे two one and four minus one हो जाएगा। इस इंटू मैं यहाँ पे क्या आएगा मल्टीप्लाई में X one and X three आएगा क्योंकि एक्स टू यहाँ पे क्या हो जाएगा जीरो हो जाएगा। तो एक्स टू जीरो हो जाएगा is equals to इधर तो क्या रहेगा टेन एंड एट ही रहेगा। सिमिलरली इसको मैं ए टू कंसिडर कर लेता हूँ। अब ये जो ए टू Matrix है, अब इस ए टू को क्या करना है हमको सिंप्लीफाई करना है। तो ए टू Matrix का इनवर्स फाइंड करना है, तो सबसे पहले हम यहाँ पे ए टू का डिटर्मिनेंट फाइंड करेंगे। तो ये हो जाएगा minus two minus four is equals to ये हो जाएगा माइनस ऑफ सिक्स। अब हम क्या करेंगे, इसका वैल्यू फाइंड करेंगे तो माइनस ऑफ सिक्स आ गया हमारे पास में। नाउ हम एडजॉइंट की बात कर लेते हैं। तो एडजॉइंट कैसे फाइंड करते हैं, प्रिंसिपल डायगोनल को हम रिप्लेस कर देंगे, बाकी जो है उनके साइन को चेंज कर देंगे। सो ये जो ए टू है इसका जो इनवर्स आएगा हमारे पास में वो इनवर्स क्या हो जाएगा, इज इक्वल्स टू हो जाएगा minus one upon six and then ये हो जाएगा minus one minus four minus one and two, ये आ जाएगा इसकी वैल्यू। नाउ अब हमको क्या करना है, इसको वापस अगेन वहां पुट करना है ना कि भाई हमको x1 and x3 का वैल्यू फाइंड करना है। तो क्या करेंगे यहाँ पे माइनस वन अपॉन सिक्स यानी कि इसको इधर भेज रहे हैं ना भाई साहब, जब इसको उधर भेजेंगे तो इसका अल्टीमेटली हमको इनवर्स ही तो फाइंड करना है ना, और क्या फाइंड करना है, तो इसलिए हम इनवर्स फाइंड करते हैं, इसमें कंफ्यूज नहीं होना। तो ये क्या हो जाएगा माइनस वन माइनस फोर हो जाएगा, माइनस वन टू हो जाएगा। ओके then हम यहाँ पे इसको मल्टीप्लाई करेंगे टेन एंड एट से।
अब हमको क्या करना है, इसका वैल्यू फाइंड करना है ना, इसको अल्टीमेटली मल्टीप्लाई करना है। तो कैसे मल्टीप्लाई करते हैं, तो ये हो जाएगा x one x three, okay, is equals to हो जाएगा माइनस वन अपॉन सिक्स। अब मल्टीप्लाई करना है, ऐसे ही एल से मल्टीप्लाई होगा, रो कॉलम से जाके मल्टीप्लाई में जाता है, तो ये हो जाएगा माइनस ऑफ टेन एंड ये हो जाएगा आपके पास में minus of thirty two. Okay, same as it is उसी टाइप से आ रहा है हमारे पास में, ये हो जाएगा minus of ten and minus of thirty two हो जाएगा, एंड then हमारे पास में आ जाएगा माइनस टेन एंड प्लस ये हो जाएगा सिक्सटीन। सो ये हो जाएगा x two, not x two, x one and x three. तो यहाँ से हम x one and x three की वैल्यू फाइंड करेंगे, that is the one upon six, और ये आ जाएगा हमारे पास में माइनस फोर्टी टू एंड ये हो जाएगा plus six. So the value of x one is equals to forty two upon six is equals to seven and then x three यहाँ पे हो जाएगा वन। तो इस टाइप से हमने क्या किया, for x equals to two के लिए भी हमने ये वैल्यू फाइंड किया है। अब बात करते हैं हम यहाँ पे x equals to three, x three is equals to zero के लिए ना, for x three is equals to zero हम यहाँ पे वैल्यू फाइंड करेंगे। सो, हम लिखेंगे यहाँ पे for x three is equals to zero. तो एक्स थ्री को अगर हम जीरो यहाँ पे पुट कर रहे हैं तो it means अब हमको क्या करना है कि जो Matrix है हमारी मेन, उस मेन Matrix में से इसको हमको क्या करना है, रिमूव करना है। तो ये हो जाएगा two three and one two हो जाएगा। ओके, सो ये हो जाएगा हमारे पास में, यहाँ पे जब Matrix बनेगी वो Matrix आएगा हमारे पास में, एक Matrix हो जाएगा इस टाइप से two three and one, I think minus three. Okay, ये हो जाएगा वन एंड टू। ओके, तो ये आ जाएगा हमारे पास में वन एंड टू, एंड यहाँ पे आ जाएगा हमारे पास में x one and x two, ये वैल्यूज हमारे पास में आएगी। Is equals to में आ जाएगा टेन ए एट। अब हम इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो सेम काम हमको करना है। सबसे पहले इसको मैं ए थ्री लेट कर देता हूँ, तो यार ए थ्री का जो डिटर्मिनेंट है वो हो जाएगा four minus three is equals to one. Okay, and then इसका हम एडजॉइंट अगर हम यहाँ पे फाइंड करेंगे तो वो आ जाएगा हमारे पास में टू एंड टू, यानी कि इसको रिप्लेस करने में वही वैल्यू आएगी, और बाकी जो रिमेनिंग एलिमेंट्स है उनका हम यहाँ पे साइन चेंज करेंगे। तो यार इसका इनवर्स जब हम फाइंड करेंगे ए थ्री इनवर्स होगा that is the one upon one. Okay, ये हो जाएगा two minus three minus one and two. हम मल्टीप्लाई करेंगे इसको इसके साथ में, यानी कि ये हो जाएगा x one x two, okay, x one x two is equals to ये हो जाएगा टेन इंटू लाइक इसको ऐसे लिखना है ना, हाँ ये हो जाएगा two minus three minus one and two. इसको ना आगे लिखना होता है क्योंकि जब भी हम मल्टीप्लिकेशन करते हैं तो ये जो होगा वो वन क्रॉ टू क्रॉस वन का होगा ओके, ये जो होगा वो टू क्रॉस वन का एक Matrix होगा और ये जो होगा वो टू क्रॉस टू का होगा। तो मल्टीप्लाई जो होगा वो अल्टीमेटली ऐसे होगा ना, इस टाइप से मल्टीप्लाई होगा, कभी ये इससे और इससे मल्टीप्लाई नहीं हो सकता है ना। तो ये भी चीज आपको ध्यान में रखना है कि इक्वल होना चाहिए जब भी हम मल्टीप्लाई करते हैं ना। जैसे लाइक अगर मैं ए क्रॉस बी कहता हूँ तो बी क्रॉस सी होना चाहिए आगे, अगर सी क्रॉस बी है तो उसका मल्टीप्लीकेशन पॉसिबल नहीं होता Matrix में, इसलिए हम इनवर्स को उसके आगे मल्टीप्लाई करते हैं जबकि उसके पीछे नहीं करते हैं। ओके, अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे इसको सिंप्लीफाई कर देंगे, देन हम यहाँ पे इसकी वैल्यू को फाइंड करेंगे, तो इसका मल्टीप्लाई करेंगे टेन इंटू एट से, तो हम यहाँ पे लिखेंगे इसका मल्टीप्लाई करेंगे, देन ये हो जाएगा टेन इंटू एट। अब हम यहाँ पे इसका मल्टीप्लाई करेंगे तो एक्स वन एक्स टू हो जाएगा, एंड देन ये आएगा हमारे पास में इसकी वैल्यू, ये हो जाएगा ट्वेंटी, ओके, ये हो जाएगा ट्वेंटी माइनस ये हो जाएगा ट्वेंटी फोर, एंड देन ये हो जाएगा टेन और प्लस ये हो जाएगा सिक्सटीन। अब ये आ जाएगा हमारे पास में एक्स वन एक्स टू की वैल्यू आ जाएगी हमारे पास में, जो डिटर्मिनेंट है वो तो वन ही है, उसका डिवाइड करने का क्या फायदा है, तो ये हो जाएगा माइनस फोर एंड ये हो जाएगा सिक्स, तो इस टाइप से हमारे पास में वैल्यू आएगी, मतलब एक्स वन जो है वो माइनस फोर है और एक्स टू है जो सिक्स है। अब यहाँ पे अगर मैं इनके सॉल्यूशंस की बात करता हूँ तो वो सॉल्यूशंस क्या क्या होंगे जरा उन पे थोड़ा गौर कर लेते हैं। तो इस केस में जो हमारे पास में सॉल्यूशंस होंगे that is the minus four, six and zero. Okay, ये x one x two x three की वैल्यूज हो जाएगी। सिमिलरली हम बात करते हैं हमारे सेकंड केस के लिए, तो सेकंड केस में जो हमारे पास में वैल्यूज आ रही है, एक्स वन की वैल्यू सेवन है, एक्स टू की वैल्यू हमारे पास में यहाँ पे माइनस वन है। ओके, ये क्या है, इसकी वैल्यू माइनस वन है, ये सॉरी एक्स थ्री की वैल्यू माइनस वन है, एक्स टू हम यहाँ पे जीरो पुट कर रहे हैं, तो ये हमारे पास में यहाँ पे कोऑर्डिनेट हो जाएगा। एंड देन फर्स्ट केस में अगर मैं बात करता हूँ तो एक्स वन जो है वो जीरो है, एक्स टू यहाँ पे फोर्टी टू अपॉन इलेवन है एंड ये माइनस फोर अपॉन इलेवन है। इस टाइप से हमारे पास में ये बेसिक सॉल्यूशंस आ रहे हैं। अब एक बार मैं ये जो बेसिक सॉल्यूशंस है इनको यहाँ पे लिख रहा हूँ एक साथ में, तो जो बेसिक सॉल्यूशंस है हमारे basic solutions that, that are the first basic solution है zero forty two upon eleven minus four upon eleven, and then second जो बेसिक सॉल्यूशन है that is the seven zero minus one, and third basic solution है माइनस फोर सिक्स एंड जीरो। अब हमको ये प्रूफ करना करे, ये तो हो गया basic solution. Now we have to prove that this is the is this non degenerate और डीजनरेट। तो डीजनरेट और नॉन डीजनरेट का कंसेप्ट हमने पढ़ा, उसमें ये कहा गया है कि जब भी मोर देन वन अगर मोर देन वन वेरिएबल अगर जीरो आ जाता है तो उस उस केस में वो डीजनरेट हो जाता है। बट यहाँ पे किसी भी केस में मोर देन वन वेरिएबल की वैल्यू यहाँ पे जीरो नहीं आ रही है। सो हम यहाँ पे लिखेंगे here all the basic solution are non degenerate because more than uh, because the all values all values are non-zero. अब देखो क्या होता है कि हम जिनको जीरो पुट कर रहे हैं वो तो जीरो ही होगा, लाइक x1 को जीरो पुट कर रहे हैं, फिर x2 को जीरो पुट कर रहे हैं, फिर x3 को जीरो पुट कर रहे हैं। बट जिनको हमने जीरो पुट नहीं किया वो नॉन जीरो है, क्योंकि हम वैल्यू तो अल्टीमेटली उन्हीं वेरिएबल की फाइंड कर रहे हैं जिसको हम जीरो नहीं पुट कर रहे हैं। इसको समझने की कोशिश कीजिएगा कि हम उन्हीं वेरिएबल का वैल्यू यहाँ पे फाइंड करते हैं जिसको हमने यहाँ पे जीरो नहीं किया। आप थोड़ा समझें इसको कि जो वेरिएबल्स हैं हमारे पास में, अगर x1 को मैं जीरो पुट करता हूं तो वहां पे x2 and x3 उस वेरिएबल के वैल्यू हम फाइंड कर रहे हैं। हमारा एम है उन दोनों वेरिएबल को फाइंड करना, वो दोनों जीरो नहीं होने चाहिए, उनमें से कोई भी वैल्यू जीरो नहीं होनी चाहिए, वो क्या है, नॉन, नॉन जीरो है। तो उस केस में हम उसको क्या कहेंगे, that is the degenerate, that is the non degenerate, मतलब यहाँ पे सारी वैल्यूज जो है वो नॉन जीरो है। आई होप आपको ये जो पूरा कंसेप्ट जो है वो क्लियर हुआ होगा। So thanks for watching this video, keep watching msmaths and subscribe the channel msmaths.